जिला प्रमुक के अध्यक्षता में हुई जिला इस्थापना समीती की बैठक आयोजित की गई जिसमें 477 सिख्षकों का स्थाई करण गर उनके आदेश जारी किये गए यह वे सिख्षक है जिन्होंने दो साल का प्रबोशन पीरियट पूरा कर लिया था स्थाई करण के आदेश जारी होने के बाद सिख्षकों को भी रहत मिली है कि अब वह पर्मानेंट हो चुके हैं तो वहीं 2013 के दो सिख्षकों का भी स्थाई करण किया गया तो वहीं 2018 के अंदता स्रेणी में शामिल हितेश कुमावत को भी न्युक्ति दे दी गई दूसरी और लेवल प्रत्थम के तीन अभ्यार्तियों की न्युक्तियों पर रोक कर दी है दूसरी और उन तरह सिख्षकों के स्थाई करण के आदेश जारी नहीं किये गए जिनके डिग्रियां बाहर की थी उनके डिग्रियों की जाच के बाद ही इनका अनुमोदन किया जाएगा सिख उसलूगों के घर में खुशिया वी लोटी आपने ब्रिग्रियों कि आज हमने डिसी की मीटिंग रखी है उसमें कम से कम करकि काफी दिनों से ये प्रकरण चल रहा था तो इसमें हमने काफी चार सो सतंतर लोगों को इस्ताइकरण किया है और इसमें कम से कम 22 लोग एक ने तो उसको 23 लोगों को हमने नियुक्ति दी है और आगे की जो कारवाई है आगे जो लोग बचे हैं उनको नेक्ट टाइम हम अस्ताइच चाल देखें कहना श्री रेस्ट्राव एक बार आएंगे तो यहां का स्वाद नहीं भूल पाएंगे आपके हर सेलिब्रेशन जैसे बिर्थडे पार्टी, रिंग सारमनी, किठी पार्टी और कॉन्फरेंस को हम बनाएंगे यादगार दिलिश्यस, यम्य, और वेजटरियन, वराइटिस अफूद, नो गत 10% इसकान श्री रेस्ट्राव A24C, A-Block, निर सिटी स्क्वार मॉल, बंचिलनगर, अज्मे, सुकॉंत, 9929590449